नमस्कार दोस्तों, Vastu Gyan में आपका स्वागत है। सभी भगवानों में भगवान शिव ही एक ऐसे भगवान हैं जो अपने भक्तों की पूजा पाठ से जल्दी प्रसन्न हो जाते हैं, इसीलिए इन्हें भोलेनाथ और भोले भंडारी भी कहा जाता है। और यही कारण था कि असुर भी वरदान प्राप्त करने के लिए भगवान शिव की तपस्या किया करते थे और उनसे मन चाहा वरदान भी प्राप्त कर लेते थे। शिव पुराण में बताए गए इन छोटे-छोटे उपायों से भगवान शिव को आसानी से प्रसन्न किया जा सकता है। सावन के माह में गरीबों को भोजन कराएं, इससे आपके घर में कभी भी अन्न की कमी नहीं होगी तथा पितरों की आत्मा को शांति मिलेगी। सावन में किसी नदी या तालाब के पास जाकर ओम नमः शिवाय का जप करते हुए आटे की गोलियां मछलियों को खिलाएं। सावन में 21 बिल पत्रों पर ओम नमः शिवाय लिख के शिवलिंग पर चढ़ाएं, इससे आपकी सभी मनोकामनाएं पूरी होंगी। सावन के महीने में शिवलिंग पर केसर मिला दूध चढ़ाने से विवाह कार्य में आ रही बाधा दूर होती है। भगवान शिव को चावल चढ़ाने से धन की प्राप्ति होती है। गेहूं अर्पित करने से सुखों में वृद्धि होती है। तीक्ष्ण बुद्धि के लिए भगवान शिव को शक्कर मिला दूध चढ़ाएं। भगवान शिव का चमेली के तेल से पूजन करने पर वाहन सुख मिलता है। महादेव को दूध अर्पित करने से रोगों से मुक्ति और स्वास्थ्य अच्छा होता है। लाल व सफेद आकड़े के फूल और गंगा जल से भगवान शिव का पूजन करने पर मोक्ष की प्राप्ति होती है। शिवलिंग पर दही चढ़ाने से व्यक्ति को शांति की प्राप्ति होती है। अगर आपका मन परेशान रहता है तो आप शिवलिंग पर दही चढ़ाएं। शिवलिंग पर चंदन चढ़ाने से समाज में मान प्रतिष्ठा प्राप्त होती है। महादेव को शहद चढ़ाने से संबंधों में मधुरता आती है। यदि कोई व्यक्ति शारीरिक रूप से स्वस्थ नहीं है तो उसे भगवान शिव का अभिषेक गौ माता के शुद्ध घी से करना चाहिए। शिव जी की पूजा करने के बाद आधी परिक्रमा अवश्य करें। ऐसा करने पर बहुत ही जल्द शुभ फल प्राप्त होते हैं। ओम नमः शिवाय मंत्र का उच्चारण करते हुए शिवलिंग पर जल चढ़ाएं। इससे शिवजी तो प्रसन्न होते ही हैं, साथ ही इसके साथ व्यक्ति के स्वभाव में शीतलता आती है। इसके अलावा महादेव को इत्र भी बहुत पसंद है। शिवलिंग पर इत्र चढ़ाने से व्यक्ति के विचार अधिक प्रसन्न होते हैं और बुरे विचारों से मुक्ति मिलती है। इसी के साथ ही दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिए, अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नया नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद दोस्तों।